आइए बच्चों आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज हम क्लास एट से chapter 18 operation on rational number पढ़ने वाले हैं। तो आइए कुछ रेशनल नंबर के बारे में जान लेते हैं कि रेशनल नंबर होते क्या हैं। तो रेशनल नंबर जो है बच्चों वो हमेशा पी बाई क्यू के फॉर्म में होता है, जहाँ पे आपका क्यू वाला जो वैल्यू है वो कभी भी ज़ीरो नहीं होना चाहिए, Q does not equals to zero. अब हमने यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल ले लिया, जैसे कि one by two, three by four, minus three by five etcetera. तो ये सारे तो आपके एग्जाम्पल हो गए रेशनल नंबर के। अब कुछ इरेशनल नंबर के भी एग्जाम्पल देख लेते हैं, जैसे कि फाइव बाई ज़ीरो। कंडीशन ये था कि जो क्यू के प्लेस में है वैल्यूज़ वो आपका ज़ीरो नहीं होना चाहिए। यहाँ पे क्यू के प्लेस में है ज़ीरो है, इसलिए फाइव बाई ज़ीरो जो है वो आपका रेशनल होगा। वैसे ही three by number by zero भी आपका रेशनल नंबर नहीं है, बट यहाँ पे एक, एक और एग्जाम्पल है four by zero by four. अपने कंडीशन ये है रेशनल नंबर के लिए जो क्यू के प्लेस में वैल्यूज़ हैं वो आपका ज़ीरो नहीं होना चाहिए, बट पी तो ज़ीरो हो सकता है ना। तो यहाँ पे पी के जो प्लेस में वैल्यू है वो ज़ीरो है, क्यू आपका ज़ीरो नहीं है, मतलब ये जो आपका कंडीशन है उसको सेटिस्फाई कर रहा है, मतलब ज़ीरो बाई जो फोर है वो आपका रेशनल नंबर का एग्जाम्पल होगा। बाकी four by zero, three by zero and ten by zero it is not rational number. अब देखिए इस चैप्टर में आपको कुछ प्रॉपर्टीज़ पढ़ने के लिए मिलेंगे। तो फर्स्ट में है यहाँ पे एसोसिएटिव प्रॉपर्टीज़। तो आपके क्वेश्चन कुछ इस ऑर्डर में रहेंगे, जैसे कि A plus bracket close B plus C, तो ये आपका इक्वल हो जाएगा, या इसको ऐसे भी लिख सकते हैं हम। अब देखिए इसमें लास्ट के यहाँ पे एक्चुअली में सी है, देखिए यहाँ पे आपका जो ब्रैकेट है वो लास्ट में लगा है, तो यहाँ पे जस्ट इसके अपोजिट है, यहाँ पे ब्रैकेट आपका स्टार्टिंग में लगा है, मतलब ए प्लस बी में हम ब्रैकेट लगाएंगे और सी को आप ऐसे ही लिखेंगे, ठीक। तो ये कुछ ऐसे हो जाएगा एसोसिएटिव प्रॉपर्टीज़। फिर एक आपको आ, मिलेगा कम्यूटेटिव प्रॉपर्टीज़ से रिलेटेड क्वेश्चन। तो ये क्या होता है, A plus B is equal to B plus A, ठीक है। मतलब कुछ क्वेश्चन ऐसे हो सकता है टू प्लस फाइव, और ये इसी को हम ऐसे भी लिख सकते हैं ना, मतलब बी प्लस ए मतलब फाइव प्लस टू, तो बोथ कंडीशन में आपका जो आंसर है वो सेवन आएगा। तो यही आपका जो है वो कम्यूटेटिव प्रॉपर्टीज़ हो जाएगा बच्चों। अब आइए एक और प्रॉपर्टीज़ के बारे में डिस्कस कर लेते हैं, जो कि आपका डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टीज़। तो डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टीज़ कुछ इस फॉर्म में हो सकता है, ए यहाँ पे कुछ भी साइन नहीं है, मतलब वहाँ पे इंटू है, तो A B plus C is equals to, देखिए कुछ क्वेश्चन का ऑर्डर कुछ ऐसे हो सकता है, तो इसको आप सॉल्व कैसे करेंगे, ए का इंटू कर देंगे बी से, मतलब ए इंटू बी, फिर प्लस का साइन है तो प्लस और ए इंटू सी। या क्वेश्चन का ऑर्डर कभी कभी कुछ ऐसे चेंज हो सकता है, मतलब ये जो ब्रैकेट स्टार्टिंग में लगा है, यही जो लास्ट में लगा है वो स्टार्टिंग में भी हो सकता है। मतलब ऐसे a plus b into c, तो एक्चुअली में सी का इंटू करेंगे इन दोनों से, तब ये हो जाएगा ए सी प्लस बी सी। तो कुछ ऐसे आपको सॉल्व करने के लिए मिलेगा। जब हम क्वेश्चन को देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से आपको क्लियर हो जाएगा ये सारे प्रॉपर्टीज़। अब आइए बच्चों हम एक्सरसाइज के कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। आइए बच्चों एक्सरसाइज 18.1 से फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट है आपका add the following rational number. ये सारे आपके रेशनल नंबर के फॉर्म में है, आपको इनको ऐड करना है। तो आइए यहाँ पे हम फर्स्ट देख लेते हैं। तो फर्स्ट में आपका क्या है, थ्री बाई टू, और आपको ऐड करना है तो इनके बीच में जो साइन रहेगा वो प्लस का हो जाएगा और ये आपका थर्टीन बाई सेवनटीन। अब देखिए हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करके आंसर लाएंगे। ठीक है बच्चों, तो 17 का मल्टीप्लाई हो जाएगा थ्री से, तो सेवनटीन थ्री ज़ा होता है आपका फिफ्टी वन। ठीक, यहाँ पे प्लस का साइन है तो प्लस टू का मल्टीप्लाई कर देंगे थर्टीन से, तो ये आपका हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, और लास्ट में टू का मल्टीप्लाई सेवनटीन से कर देंगे तो ये आपका हो जाएगा थर्टी फोर। देखिए यहाँ पे सेवनटीन का मल्टीप्लाई थ्री से हुआ है, फिर टू का मल्टीप्लाई थर्टीन से हुआ, तो सेवनटीन का थ्री से करेंगे तो fifty one plus two into thirteen करेंगे तो ट्वेंटी सिक्स, और लास्ट में इनका आपस में हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थर्टी फोर हो गया। अब आइए इनको और सॉल्व कर लेते हैं। देखिए ये five plus six seven, five plus two seven, तो ये आपका आंसर आ जाएगा seventy seven by thirty four के इक्वल। तो ये भी आपका आंसर रेशनल नंबर के फॉर्म में आया है। इसको आप चाहो तो जब मिक्स फ्रैक्शन में लिखना चाहेंगे तो इसका जो वैल्यू है बच्चों वो two nine by thirty four के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, आप यहाँ तक भी लिखेंगे तो आपका आंसर करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि रेशनल नंबर का जो आंसर है वो भी रेशनल नंबर में ही आएगा, और seventy seven by thirty four जो है वो आपका रेशनल नंबर में है। अब आइए यहाँ पे हम सेकंड वाला देख लेते हैं। तो देखिए सेकंड यहाँ पे क्या है, माइनस सेवन अपॉन नाइन, और आपको यहाँ पे तो ऐड करना है तो इनके बीच में साइन हो जाएगा प्लस का, और ये है आपका माइनस थ्री बाई फोर। यहाँ पर भी आपको क्रॉस मल्टीप्लाई करना है, फोर का मल्टीप्लाई माइनस सेवन से करेंगे तो ये आपका हो जाएगा माइनस ट्वेंटी एट। ठीक है बच्चों, फिर नाइन थ्री ज़ा, तो देखिए ये एक पॉजिटिव नंबर का निगेटिव नंबर से माइनस मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आपका निगेटिव में आएगा, तो ये आपका हो जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन, और लास्ट में आपका नाइन का फोर से करेंगे तो ये आपका हो जाएगा थर्टी सिक्स।
ठीक है बच्चों, अब देखिए आपका ये बोथ नंबर आपका निगेटिव है। जब आपका बोथ नंबर्स निगेटिव रहते हैं उस कंडीशन में क्या करते हैं, हम निगेटिव साइन कॉमन लेंगे और नंबर्स को ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पर आप माइनस साइन कॉमन लेंगे, जैसे कि एग्जाम्पल के एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, और यहाँ पे इसको लिखेंगे टू प्लस टू, तो ये हो जाएगा एक्चुअली में ये माइनस और टू प्लस टू हो जाएगा फोर। तो वैसे ही यहाँ पे हम क्या करेंगे, माइनस साइन इनका हम कॉमन ले लेंगे और नंबर्स को हम ऐड कर लेंगे। तो हमने माइनस साइन कॉमन ले लिया और इसको हम ऐसे लिख सकते हैं twenty eight plus twenty seven upon thirty six minus, अब देखिए इनको आप ऐड कर दें तो जब ऐड करेंगे तो ये इक्वल हो जाएगा आपका फिफ्टी फाइव के, और सामने माइनस का साइन है तो minus fifty five upon thirty six हो जाएगा। और इसको आप मिक्स फ्रैक्शन में लिखना चाहेंगे तो ऐसा लिखेंगे minus one nineteen upon thirty six. तो ये आपका आंसर कंप्लीट हो गया बच्चों। आइए यहाँ से अब लास्ट वाला भी हम क्वेश्चन देख लेते हैं कि उसको कैसे बनाना है। तो देखिए यहाँ पे है आपका four sorry three by four, आपको ऐड करना है तो इनके बीच में साइन हो जाएगा प्लस का और ये minus two by five. Cross multiply कर लेंगे तो फाइव इंटू थ्री करेंगे तो ये आपका हो जाएगा फिफ्टीन। अब देखिए फोर का मल्टीप्लाई हो रहा है माइनस टू से, तो ये आपका हो जाएगा फोर टू ज़ा एट और ये तो माइनस एट, और लास्ट में फोर इंटू फाइव करेंगे तो ये आपका हो जाएगा ट्वेंटी। अब देखिए आपको करना क्या है बच्चों, यहाँ पे एक नंबर है पॉजिटिव और एक है आपका नेगेटिव, तो फिफ्टीन में आप माइनस कर देंगे एट, तो फिफ्टीन में जब आप माइनस करेंगे एट तो आपके पास आंसर आएगा सेवन बाई ट्वेंटी। तो ये आपका आंसर कंप्लीट हो गया बच्चों। आइए बच्चों सेकेंड क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पे क्या है, use commutative properties to fill up the following blanks. तो यहाँ पे ये जो ब्लैंक्स आपको नज़र आ रहे होंगे इसको आपको फिल अप करना है। देखिए पहले समझ लेंगे कि कम्यूटेटिव प्रॉपर्टीज़ हैं क्या, कुछ इस फॉर्म में होगा ए प्लस बी, तो इसी को आपको ऐसे भी तो लिखा जा सकता है B plus A, both condition में आपका आंसर सेम आएगा। तो देखिए यहाँ पे आपका क्या लिखा है, minus five upon nine plus four upon seven. यहाँ पे आपका क्या दे दिया है, four equal to four by seven plus, तो यहाँ पे आपको लिखना क्या रहेगा, तो यहाँ पे हम लिखेंगे क्या बच गया आपका माइनस फाइव अपॉन नाइन, तो यहाँ पे हम माइनस फाइव अपॉन नाइन लिख लेंगे। अब देखिए ये है minus eleven upon twenty nine plus six upon thirty one, तो इसको यह भी सपोज ए प्लस बी के फॉर्म में है तो इसको ऐसे भी तो लिखा जा सकता है बी प्लस ए, मतलब इसको हम लिख सकते हैं Six upon thirty one plus, और इसको लिख सकते हैं हम ब्रैकेट क्लोज करके minus eleven upon twenty nine. अब यहाँ पे ये निगेटिव नंबर है इसलिए हम इसको ब्रैकेट क्लोज करके लिख रहे हैं। यहीं पर ये पॉजिटिव रहता तो ब्रैकेट क्लोज करके लिखने की ज़रूरत नहीं होती बच्चों। अब देखिए ये वाला question third, minus fifteen upon seven plus यहाँ पे ब्लैंक स्पेस दे दिया है और यहाँ पे स्टार्टिंग में क्या है थर्टीन अपॉन नाइनटीन प्लस, तो ये जो आपका है ये यहाँ पे आ जाएगा थर्टीन अपॉन नाइनटीन, तो ए प्लस बी हो गया। फिर यहाँ पे इक्वल में क्या लिखते हैं बी प्लस ए, तो बी का वैल्यू ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन है, ए का वैल्यू आपको लिखना है जो कि है वो माइनस फिफ्टीन अपॉन सेवन। फिर ये नेक्स्ट वाला देख लेते हैं फोर्थ नंबर का, five by six plus minus seven upon nine equal to minus seven upon nine plus करके क्या हो जाएगा फाइव बाई सिक्स। तो ये आपका आंसर कंप्लीट हो गया बच्चों। आइए बच्चों थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। देखिए थर्ड में आपका so that minus two by five plus four by nine plus minus three by four is equals to minus two by five plus bracket close four by nine plus minus three by four, which property is used in this. आपको बताना है कि ये जो क्वेश्चन है इसमें कौन सा प्रॉपर्टी यूज होगा। जो हमने स्टार्टिंग में देखे थे ना कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज़, तो उसमें से आपको बताना है। तो देखिए आप जानते हैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टीज़, तो एक्चुअली में क्या होता क्या है associative, A plus B plus C, तो ये इक्वल हो सकता है आपका A plus B plus C. मतलब आप फर्स्ट में आपका जो लास्ट के जो टू टर्म्स है वो ब्रैकेट क्लोज में रहेंगे और यहाँ पे स्टार्टिंग में, तो क्वेश्चन भी कुछ इसी ऑर्डर में है आपका, ठीक है। मतलब ये वाला ऑर्डर इधर है और ये वाला ऑर्डर ये है। तो इस क्वेश्चन में जो प्रॉपर्टी यूज होगा वो आपका होगा बच्चों एसोसिएटिव। तो ये आपका आंसर आ। आइए बच्चों फोर्थ क्वेश्चन सिंप्लीफाई सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे टोटल थ्री क्वेश्चंस हैं, आइए यहाँ पे देखते हैं वन बाई वन। तो फर्स्ट में है यहाँ पे three by seven plus four by nine mine plus minus six upon eleven. तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। देखिए जब भी ऐसे आपका रेशनल नंबर के फॉर्म में क्वेश्चन रहता है तो इनको सॉल्व करने के लिए इनका जो डिनोमिनेटर है, अब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर समझ लो, जो ऊपर वाले जो टर्म्स हैं जैसे थ्री फोर और सिक्स वो है न्यूमरेटर के प्लेस में, और ये जो अपॉन में है सेवन नाइन और इलेवन ये आपका डिनोमिनेटर की प्लेस में। तो आपको करना क्या रहेगा, सबसे पहले डिनोमिनेटर में जो भी नंबर्स हैं उनका आपको एलसीएम निकाल लेना है। तो यहाँ पे आपको लिखना रहेगा एलसीएम ऑफ Denominator seven nine eleven is. अब देखिए सारे नंबर अलग अलग हैं और किसी एक नंबर के टेबल से तो कटते नहीं है, तो इस कंडीशन में इनका जब आपको एलसीएम निकालना है तो seven into nine into eleven कर देंगे तो आपको मिल जाएगा सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री। तो ये आपका एलसीएम निकल गया। अब आपको करना क्या है, इन सबका ना इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकाल लेना है। तो देखिए यहाँ पे देखते हैं, ये आपका है थ्री बाई सेवन। अब इसका आपको इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकालना है, तो यहाँ पे जो आपका एलसीएम आया है उसको इक्वल करके यहाँ पे डिनोमिनेटर के प्लेस में आपको लिख लेना है। तो ये हमने सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री लिख लिया। अब देखिए इस सेवन में किस नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे जिससे कि ये सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री हो जाए, तो वो चेक करने के लिए आपको करना क्या है, इस सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री को आपको डिवाइड कर देना है सेवन से। ये एक्चुअली में रफ वर्क है ना, आपको फाइंड करना है कि इसमें सेवन में किस नंबर का मल्टीप्लाई करें जिससे ये इसके इक्वल हो जाएगा सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री के। तो आपको सपोज नहीं मालूम है तो इसका भी एक तरीका है, आपको करना क्या है, सेवन से इस नंबर को डिवाइड कर दो तो सेवन नाइन ज़ा होता है आपका सिक्सटी थ्री। तो देखिए ये सॉल्व करेंगे तो फिर से आपका सेवन नाइन ज़ा सिक्सटी थ्री, मतलब आपके पास आंसर क्या आएगा नाइन्टी नाइन, मतलब नाइन्टी नाइन का मल्टीप्लाई करेंगे सेवन से तो किसके इक्वल हो जाएगा सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री के। तो इसलिए यहाँ पे आप सेवन के साथ और थ्री के साथ आप नाइन्टी नाइन का मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखिए यहाँ पे करेंगे तो ये तो इतना हो जाएगा सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री, बट थ्री का मल्टीप्लाई नाइन्टी नाइन से करेंगे तो ये आपका इक्वल हो जाएगा टू नाइन्टी सेवन के। मतलब हम ये बोल सकते हैं थ्री बाई सेवन का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन हो जाएगा two hundred ninety seven upon six hundred ninety three. तो ये आपका फर्स्ट निकल गया। वैसे ही अब ये नेक्स्ट भी देख लेते हैं फोर बाई इलेवन का। यहाँ पर फिर से आपको डिनोमिनेटर में लिख लेना सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री क्योंकि ये आपका एलसीएम आया है। अब देखिए, अब जैसे यहाँ पे आपने पता किया ना कि इसमें यहाँ पे कौन से नंबर का मल्टीप्लाई करें जिससे ये हो, तो आपको यहाँ पे सेवन का मल्टीप्लाई करके किए थे। अब यहीं पर जब इसको आप नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपका जो आंसर है बच्चों वो आ जाएगा सेवेंटी सेवन। तो सेवेंटी सेवन का आपको मल्टीप्लाई करना है नाइन के साथ भी, नाइन के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री हो जाएगा, और जब आप फोर के साथ करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री हंड्रेड एट के इक्वल। तो फोर बाई नाइन का इक्विवेलेंट फ्रैक्शन निकल जाएगा three hundred eight by six hundred ninety three. Last में आपका माइनस सिक्स अपॉन इलेवन।
तो यहाँ पर भी फिर से आपको लिख लेना है जो आपका एलसीएम आया है उसको डिनोमिनेटर में सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री। अभी आप यहाँ पे माइनस का साइन नहीं भी लिखेंगे तो चल जाएगा। अब आपको पता करना है कि इस 11 में किस नंबर का मल्टीप्लाई करेंगे जिससे कि ये आपका इक्वल हो जाए सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री के। तो यहाँ पे जब आप सिक्सटी थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये इक्वल हो जाएगा सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री के बच्चों। तो ये तो इतना इक्वल हो जाएगा और सिक्स इंटू आप करेंगे थर्ड सिक्स इंटू सिक्सटी थ्री करेंगे तो ये आपका इक्वल हो जाएगा थ्री हंड्रेड सेवेंटी एट के। तो हमने इन सबका इक्विवेलेंट फ्रैक्शन यहाँ पे निकाल लिया। अब देखिए आगे करना क्या है, ये जो आपका क्वेश्चन है ना इसकी प्लेस में आपको इसको इक्विवेलेंट फ्रैक्शन को आपको लिखना रहेगा। अब जैसे कि थ्री बाई सेवन, तो थ्री बाई सेवन किसके इक्वल है, two hundred ninety seven upon six hundred ninety three के। प्लस का साइन है तो plus. Four by nine, four by nine किसके इक्वल है, three hundred eight upon six hundred ninety three के। फिर यहाँ पे प्लस का साइन है, या प्लस इंटू माइनस करेंगे तो ये एक्चुअली में माइनस ही हो जाएगा। तो अब यहाँ पे सिक्स अपॉन इलेवन ये किसके इक्वल है, three hundred seventy eight upon six hundred ninety three के। अब देखिए इन सबका जो बेस है बच्चों वो सेम है, यहाँ पर भी six ninety three, six ninety three, six ninety three. तो जब भी आपका बेस सेम होगा तो उसको आपको वन टाइम्स लिख लेना है और बाकी जो रिमेनिंग नंबर्स हैं उनको विथ साइन आपको लिखना रहेगा। अब देखिए यहाँ पे आपका क्या बचेगा, two ninety seven plus three hundred eight और यहाँ पे माइनस साइन है थ्री हंड्रेड सेवेंटी एट। अब देखिए ये दोनों पॉजिटिव हैं, इनको आप ऐड कर लो। तो जब इनको आप ऐड करेंगे तो ये इक्वल हो जाएगा सिक्स ज़ीरो फाइव के और ये minus three hundred seventy eight upon six hundred ninety three. Six hundred five में जब आप माइनस करेंगे थ्री हंड्रेड सेवेंटी एट तो ये टू हंड्रेड ट्वेंटी सेवन के इक्वल हो जाएगा और अपॉन में सिक्स हंड्रेड नाइन्टी थ्री। तो ये आपका आंसर आ गया बच्चों। देखिए ये आपका minus one by six plus minus two by three plus minus one by three, तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं माइनस वन बाई सिक्स। अब इस प्लस साइन का मल्टीप्लाई करेंगे माइनस से तो ये इक्वल हो जाएगा माइनस टू बाई थ्री। यहाँ पर भी प्लस इंटू माइनस तो आपको हो जाएगा माइनस वन अपॉन थ्री। अब आपको करना क्या है, इनके जो डिनोमिनेटर में है उनका एलसीएम निकाल लेना है, ठीक। तो L C M of सिक्स थ्री थ्री, तो इनका जो एलसीएम है वो आ जाएगा सिक्स। ठीक है बच्चों, सिक्स आ जाएगा एलसीएम। एलसीएम कुछ ऐसे निकालते हैं, देखिए ये पहले दोनों थ्री में आ जाएंगे, थ्री टू ज़ा थ्री वन जा एंड थ्री वन जा, फिर ये इसको लास्ट में टू से कर लेना है आपको, टू वन जा, ये वन और ये वन आपका एज it is. तो इनको मल्टीप्लाई कर देते हैं आप, मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स आएगा ना, मतलब इसका जो एलसीएम है सिक्स थ्री थ्री का जो एलसीएम है वो आ जाएगा सिक्स। अब आपको करना क्या है, जो लास्ट में क्वेश्चन में किया है ना प्रीवियस वाले में, सेम करना है, इन सब का आपको इक्विवेलेंट निकाल लेना है फ्रैक्शन। अब इसको आप यहाँ पे हम डायरेक्टली भी बना सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे आपका जो एलसीएम है वो कितना आ गया था, सिक्स आ गया था। तो देखो सिक्स में वन का मल्टीप्लाई करते तो इतना आता, तो इसलिए यहाँ पे हो, हो जाएगा ये माइनस वन, फिर यहाँ पे माइनस है तो माइनस। इस थ्री में किस नंबर का मल्टीप्लाई करते तो सिक्स होता, तो वो आप टू का करते तो है ना, तो टू का मल्टीप्लाई थ्री से करेंगे तो सिक्स होता, और टू में टू का करेंगे तो हो जाएगा, फिर यहाँ पे माइनस साइन है तो माइनस। वैसे ही इस थ्री में किसका करेंगे तो टू का ही करेंगे तभी तो सिक्स होगा, तो यहाँ पे माइनस थ्री में करेंगे तो सिक्स हो जाएगा, फिर ये आपको यहाँ पर भी तो करना रहता है ना, तो ये हो जाएगा आपका माइनस टू। ठीक है बच्चों, अब आइए इसको और आगे देख लेते हैं। तो देखिए ये आपका सारे नंबर जो है निगेटिव हैं, तो उस कंडीशन में आपको करना क्या रहता है, माइनस साइन कॉमन लेंगे और नंबर्स को ऐड कर देते हैं पॉइंट सिक्स, तो ये आपका हो जाएगा माइनस सेवन बाई सिक्स, तो ये आपका आंसर कंप्लीट हुआ बच्चों।